फ्रेंड्स रिसेंटली अभी हाल ही में आपके M P C H O recruitment से संबंधित एक और जानकारी ऑफिशियली आपको वेबसाइट पे आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराई जा रही। अभी तक जो है आपको Admit card तक का ही अपडेट आपको यहाँ पे दिया गया था, लेकिन दोस्तों अब यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन आई है आपके Admit card के बाद की यहाँ पे रहने वाली है। तो कौन सी इन्फॉर्मेशन आई है, कौन से कैंडिडेट के लिए रहेगी और कहाँ पे ये इन्फॉर्मेशन आपको दी गई, ये सारी इन्फॉर्मेशन बिल्कुल लाइव प्रूफ के साथ जानकारी मैं आपको यहाँ पे देने वाला हूँ। सबसे पहले आपको इस वीडियो को यहाँ पे लाइक कर देना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आगे की कोई भी इन्फॉर्मेशन आपसे ना छूटे। वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक करें, आगे आने वाले हर अपडेट्स इसी तरीके से पाते रहें। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपने अपडेट को, बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। तो सबसे पहले हम लोग इसकी ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर लेते हैं। तो गूगल पे जाके एमपी ऑनलाइन आई फॉर्म ये जो है हम लोग इसको यहाँ पे टाइप करके इसको यहाँ पे सर्च कर लेते हैं। तो टाइप करते ही, सर्च करते ही देखिए आप लोगों को यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे लिंक मिल जाएगी रनिंग एग्ज़ाम्स की। तो इस पे जो है आपको एक बार यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप लोग इस पर क्लिक करेंगे, ये देखिए एमपी ऑनलाइन का पोर्टल जो है ये पेज होम पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगा। और इसके बाद जो है आपको यहाँ पे व्यू ऑल नोटिफिकेशन इस पर आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते से ही दोस्तों जो है फाइनली आगे का पेज ओपन हो जाएगा। Nhm की जो इन्फॉर्मेशन आती है नीचे की तरफ हमको यहाँ पे आना है और यहाँ पे देखिए कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर सीएचओ की इन्फॉर्मेशन की ओर सबसे नीचे की तरफ आपको यहाँ पे ध्यान देना होगा। तो देखिए मैंने आपको बताया था कि अभी तक सिर्फ आपको Admit card तक का ही अपडेट दिया गया था, लेकिन अब जो है इसके बाद एक और जानकारी यहाँ पे ऐड हुई। कौन सी जानकारी है और इसमें क्या लिखा है, और देखिए हिंदी भाषा में लिखा है तो मैं आपको पूरा ईजिली आसान सी भाषा में मैं आपको यहाँ पे समझाने वाला हूँ। आप लोग ध्यान देना और इसको आप लोग यहाँ पे समझ लेना। तो इसको मैं थोड़ा सा हल्का सा जूम कर देता हूँ और इसको यहाँ पे मैं पूरा रीड कर देता हूँ। तो देखिए इसमें यहाँ पे लिखा हुआ है एमपी ऑनलाइन के माध्यम से मध्य प्रदेश राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन में सीसीएच एंड सीएचओ पद के लिए परीक्षा हेतु Admit card जारी किए जा चुके हैं। अतः परीक्षार्थियों से निवेदन है कि आप अपना उचित आवेदन क्रमांक एवं संबंधित पासवर्ड दर्ज करें। बार-बार गलत जानकारी टंकित करने से Admit card अकाउंट ब्लॉक हो सकता है, जिसकी जिम्मेदारी आवेदक की स्वयं होगी। तो दोस्तों देखिए सिंपल सी भाषा में मैं आपको यहाँ पे समझा देता हूँ कि जितने भी कैंडिडेट्स के Admit card अभी तक डाउनलोड नहीं हुए हैं या फिर डाउनलोड नहीं हो रहे हैं, तो आपको यहाँ पे निर्देश दिया जा रहा है कि आपका जो भी आवेदन क्रमांक है, मीन्स आपका जो भी एप्लीकेशन फॉर्म आपका यहाँ पे नंबर है, तो ये जो है आपको सही से फिल करना है।
और जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है वो भी आपको यहाँ पे सही से फिल करना है और जो भी आपका कैप्चा था तो ये तीनों जानकारी आपको सही से फिल करनी होगी, तभी आपका Admit card ओपन होगा। और यदि ये इन्फॉर्मेशन आप लोग गलत प्रोवाइड कराएंगे तो आपका जो अकाउंट है वो ब्लॉक हो जाएगा और ब्लॉक हो जाएगा देन आपका Admit card जारी नहीं होगा, ना ही आप लोग अपना Admit card डाउनलोड कर पाएंगे। तो जितने कैंडिडेट्स अपना Admit card डाउनलोड कर चुके हैं आप लोग अच्छी बात है, और जितने नहीं कर पाए हैं तो आप लोग सही सही इन्फॉर्मेशन आप लोग अपनी फिल करके अपने Admit card डाउनलोड कर लीजिए। और यदि गलत जानकारी आप लोग अपनी डाल के अपना Admit card डाउनलोड करेंगे तो Admit card आपका डाउनलोड नहीं होगा और अकाउंट आपका ब्लॉक हो जाएगा। और मैंने आपको बोला था कि करीब करीब आपके पास 24 अटैम्प्ट है, 24 अटैम्प्ट है, 24 बार आप लोग गलत जानकारी डालेंगे तो आपका अकाउंट ब्लॉक हो जाएगा। तो ये जानकारी आपको यहाँ पे एक निर्देश दिया जा रहा है और ये एक तरीके का इंस्ट्रक्शन है उन कैंडिडेट्स के लिए जिनके Admit card अभी तक यहाँ पे डाउनलोड नहीं हुए। और काफ़ी कैंडिडेट्स के मैंने Admit card डाउनलोड भी करके दिए, क्योंकि कैंडिडेट्स के पास ना तो उनका एप्लीकेशन फॉर्म का नंबर था, ठीक है, ना ही उनके पास कोई अदर इन्फॉर्मेशन थी। तो मैंने उनकी कुछ पेमेंट की डिटेल्स और उनके कुछ यहाँ पे पर्सनल डिटेल्स की मदद से उनके Admit card मैंने यहाँ पे फाइंड आउट किए और मैंने उनको व्हाट्सएप पे ही सेंड कर दिए। हालांकि इसका मैंने थोड़ा बहुत हल्का सा यहाँ पे मैंने चार्ज भी पे किया, क्योंकि काफ़ी मेरे यहाँ पे मेहनत भी लगी। करीब करीब मैंने आपको बताया भी था 15 से 20 मिनट मुझे जो है कैंडिडेट की इन्फॉर्मेशन निकालने में लगी, देन उसका Admit card वहाँ पे डाउनलोड किया। और यदि आपको दिक्कत आ रही है तो व्हाट्सअप नंबर मैं आपको दे देता हूँ, seven four one double five four three six five nine. तो व्हाट्सअप पे आप लोग मुझे मैसेज कर सकते हैं, ये नंबर मैंने आपको प्रोवाइड करा दिया। और जितने भी कैंडिडेट्स को एम पी सी एच ओ के PREVIOUS PAPERS चाहिए तो टोटल छः पेपर्स हैं मेरे पास 2019 से 2022 तक छः शिफ्टों के ये पेपर हैं। जितने भी एग्ज़ाम हुए ये सभी शिफ्टों के पेपर यदि आपको चाहिए तो ये पीडीएफ फाइल है, इसका जो अमाउंट है वन फिफ्टी रुपीज़ रहेगा। तो व्हाट्सएप नंबर मैंने आपको यहाँ पे दे दिया, आप लोग मुझे मैसेज कर दीजिए, PREVIOUS PAPERS आपको मिल जाएंगे। प्रीवियस पेपर से काफ़ी हेल्प मिलती है, एग्ज़ाम का पैटर्न, एग्ज़ाम का डिफ़िकल्टी लेवल और एग्ज़ाम से किस तरीके के सवाल आपसे पूछे जाते हैं, ये सारी इन्फॉर्मेशन आप लोग पुराने पेपर्स में आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं। और यदि किसी कैंडिडेट को अलग से टॉपिक वाइज क्वेश्चंस के ई बुक चाहिए तो ये पीडीएफ फाइल भी आपको मिल जाएगी, इसका अलग से हंड्रेड रुपीज़ अमाउंट रहेगा। तो दोनों चाहिए तो आप लोग मुझे मैसेज कर दीजिए, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। तो जो भी इन्फॉर्मेशन थी कवर की, आप लोग वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। यदि आगे और भी कोई इन्फॉर्मेशन आती है तो आपको जानकारी ज़रूर मिलेगी। वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर लें। Thank you so much.